राजधानी राची के काटाटोली कोकर मार्ग पर करीब तीरेपन करोर की लागत से फ्लाई ओवर का निर्मान हो रहा है यहां लोगों के आवगमन के लिए जो डाइवर्शन बनाये गया है उसका पकीकरन पिलर निर्मान के बाद ही संभव होगा अधिकारियों की माने तो पिलर निर्मान के दोरान भारी मसीनों के इस्तेमाल से सडक तूड जाएगी इसी कारान फिलहाल कच्ची और उवर खाबर सडक पर ही वाहनों का आवगमन होगा वाहनों के आवगमन को सुगम करने के लिए सर्विस रोड पर बने छोटे बड़े गड़ों में बीडिंग मटेरियल्स डाल कर उसके उपर डल्स डस्ट डाले जा रहे हैं लेकिन इन सब के बीच आम जनता का क्या होगा लेकिन इन सब के बीच आम जनता का क्या कहना है उनकी क्या परिशानिया है इस पर किसी की नजर नहीं है देखिए सबरंग समाचार के समगदाता रजनीस की वहाँ के लोगों से खास बात चित कहते हैं अगर कुछ अच्छा करना है तो उसके लिए इंतिजार करना आवशक होता है और इनी मुद्दों के साथ अभी हम आ चुके हैं जहां पर फलाई ओवर का निर्मान हो रहा है हमारे साथ कुछ जनता भी मौजूद है तो आइए देखते हैं क्या कुछ समस्या हो रही है कि यहां के लोगों को बहुत परिशानियां और ही है नहीं को भी हो रही है किस तरह की परिशानिया है है तो पूरा टेंपो पूरा मेरे परॉलम हो रहा है अब गारी जाम ता ठीक है और मैंने ज़स्ट आंखों से देखा भी कोई बीमार था हो ज़से वो नहीं पर पा रहे था हूं स्पीटर उनका कुछ प्रॉलम हो गया जल से जल काम मतलब की के फिनिसिंग किया जाए बहुत लेट हो रहा है का कुछ कहिएगा इसके बारे में जल्दी डाइवर्शन बना द सची कि आप देखी एक समस्या थे हैं जैसे कि आप देख सकते एक समस्या ये भी है का चलना बहुत मुश्किल है देख रहे हैं कितना किचड़ है खलाए ओबर बनाने वाले को समझना चाहिए पक्ति वो कम से कम बना देना चाहिए है कि लगबग दो साल लगेंगे इसे बनाने में तो दो साल तक हमस्या होगी यह जो बीच बीच में डाला जा रहा है इसको लेकर क्या कहेंगे यह डश्ट तो गलत डाल रहा है पाईसा बेकार खर्च कर रहा है इससे अच्छा है कि अगर सड़क को पक्का बना दे तो यहां काम जनता को कोई दिकत नहीं होगी आने में समस्या देखिए यह बारिश के वाज़े से यह आज इतना मतलब की इसको जितना हद तक मोटरेबूल रखा जा सकता है उसे ज़्यादा नहीं किया सकता है है यहां फ्लाइओवर बन रहा है कितनी बड़ी सुबदा हो जाएगी अभी घंटो घंटो यहां पर जाम लगा रहता है और जब यह कंस्ट्रक्शन हो जाएगा तो उसके लिए ज़रूरी एक्सकेवेशन होगा इसके नीचे बहुत सारे उटिलिटीज होंगे और इसमें आज हम इसमें ब्लाक टॉप कर देते हैं फिर कल इसको उखाड़ना पड़ेगा तो पब्लिक का पैसा है इसको रोज हम उखाड़े और रोल लगाए क्योंकि इसके अंदर कितने इटिलिटीज है टेलिफोन लाइन है वाटर पाइप लाइन है और हर को शिफ्ट करना है तो थोड़ी inconvenience होगी तो इनको चाहिए authority को कि चीजों को motorable रखे और यहाँ पर traffic को ease करने के लिए traffic का भी arrangement हो सर जी रोज रोज मुझे duty के लिए डॉन बोस को जाना होता है और इस तरह का condition चलो मैं तो अभी यंग हो इसलिए चल जाता है जो बिमार तब के के लोग हो है ना रोज इम्बूलेंस इसमें 50 इम्बूलेंस रोज गुजरती है उनसे पूछे कि उनकी condition क्या होगी तो देखा आपने public क्या सोचती है इस diversion के बारे में और उनकी क्या क्या समस्या है हमने बहुत तरह की समस्या सुना और इसकी जिम्मेदारी किसकी होनी चाहिए ये भी public ने बताया जी हां मुद्दा ये उड़ता है जहां एक तरफ सरकार करोडो रुपे खर्च कर रही है इस flyover निर्मान में वहीं कुछ पैसे diversion में भी खर्च करते तो अच्छे होता जी हां मैं रजनीश कुमार कैमरामेन दीपक के साथ सबरंग समाचार राची